दोस्तों, हाल ही में ही हमारी solar industries ने हमारे Bhargavastra vehicle mounted counter swarm drone system को अब हमारी सेना की जरूरतों के हिसाब से ही रिफाइन करना शुरू कर दिया है और इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में एक से दो सालों का समय लगने वाला है, जब हमारा ये Bhargavastra vehicle mounted counter swarm drone system बनकर पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। उसके बाद दुश्मन देश चाहकर भी पांच किलोमीटर की रेंज में अपने स्वार्म ड्रोनों की मदद से भारत के ऊपर हमला नहीं कर पाएंगे। हमारे इस सिस्टम की सबसे खास बात यह रहने वाली है कि हम अपने इस सिस्टम की मदद से काफी आसानी से दुश्मन देश के जीरो दशमलव जीरो एक स्क्वायर मीटर वाले रेडार क्रॉस सेक्शन के टारगेट का भी काफी आसानी से पता लगाकर उसको न्यूट्रलाइज कर सकेंगे। इस सिस्टम की एक खास बात यह भी रहने वाली है कि जिस समय हमारा Bhargavastra vehicle mounted counter swarm drone system दुश्मन देश के स्वार्म ड्रोन को डिटेक्ट करेगा, उसके 16 सेकंड के अंदर अंदर ही हम भार्गव अस्त्र की मदद से काफी आसानी से दुश्मन देश के सभी स्वार्म ड्रोन को तबाह कर सकेंगे। इस सिस्टम की मदद से हम एक बार में दुश्मन देश के चौसठ स्वार्म ड्रोन को डिटेक्ट कर कर उनको काफी आसानी से न्यूट्रलाइज कर सकेंगे, जिसका सीधा सा मतलब यह है कि अगर भारत इस सिस्टम को पाकिस्तान के पास में तैनात कर देता है तो पाकिस्तान चाह कर भी अपने छोटे-छोटे ड्रोनों को भारत के अंदर नहीं भेज पाएगा, क्योंकि पिछले लंबे समय से हमको ये देखने को मिलता है कि पाकिस्तान चाइना से काफी चीप क्वालिटी के ड्रोनों को लेता है और इन ड्रोनों की मदद से पाकिस्तान नशीले पदार्थों की सप्लाई भारत के अंदर करता है। लेकिन जिस समय हमारा ये सिस्टम हमारे बॉर्डर पर तैनात होगा, उसके बाद पाकिस्तान चाहकर भी ऐसी कुछ हरकत नहीं कर पाएगा। साथ में एक अपडेट हमारे कैट्स प्रोग्राम को लेकर भी आया है। आप सभी बात जानते ही होंगे कि इस वक्त हम कैट्स प्रोग्राम के लगभग सभी हथियारों को बनाकर पूरी तरीके से तैयार कर चुके हैं, लेकिन अभी भी हमारे कैट्स वॉरियर ड्रोन, जिसको लॉयल विंगमैन भी बोला जाता है, उस पर एचएएल की तरफ से काम किया जा रहा है। और इस समय एचएएल की तरफ से बताया यह जा रहा है कि 2025 के मिड तक हम अपने लॉयल विंगमैन ड्रोन को मैदान में उतार देंगे। साथ में आज तो एचएएल की तरफ से इस लॉयल विंगमैन ड्रोन की कीमत को भी दुनिया के सामने रिवील कर दिया गया है। हमारा जो कैट्स वॉरियर ड्रोन होने वाला है, इसकी कीमत पांच मिलियन डॉलर के आसपास होने वाली है। ये कीमत कितनी कम होने वाली है, आप केवल इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस समय जो तुर्की का टीबी टू ड्रोन है उसकी कीमत पांच मिलियन डॉलर के आसपास है। टीबी टू की सस्ती कीमतों को देखते हुए दुनिया भर के देशों ने खूब दबाकर टीबी टू ड्रोनों को खरीदा है, लेकिन टीबी टू ड्रोन कोई स्टेट ड्रोन नहीं है, लेकिन जो हमारा ये कैट्स वॉरियर ड्रोन होने वाला है, ये पूरी तरीके से एक स्टेल्थ ड्रोन होगा। कैट्स वॉरियर ड्रोन को हम छत्तीस हज़ार फीट की ऊंचाई से चालीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर काफ़ी आसानी से उड़ा सकेंगे। इस लॉयल विंगमैन की मदद से हम काफ़ी आसानी से दुश्मन देश के फाइटर जेट और हेलीकॉप्टर को भी मारकर गिरा सकेंगे, क्योंकि इसके अंदर एयर टू एयर मिसाइलें लगी होंगी। साथ में दुश्मन देश के एयरबेस को तबाह करने के लिए हमारे इस कैट्स वॉरियर ड्रोन के अंदर 100 यानी कि स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन भी लगा होगा, जो 100 किलोमीटर की रेंज में दुश्मन देश के एयरबेस को पूरी तरीके से तबाह कर देगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी सेना के पास कितनी संख्या में कैट्स वॉरियर ड्रोन होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.